तो ऐसे यहाँ पर ये रहा मेरे पास Vivo T one four G forty four watt smartphone. आपको मैं इसी स्मार्टफोन की इसी वीडियो में टॉप सिक्सटी, जी हाँ दोस्तों साठ से ज़्यादा tips and tricks, hidden features बताऊंगा, बहुत ही कमाल के Tricks बताऊंगा। आप इस वीडियो को एंड तक देखकर बहुत ही इंटरेस्टिंग, ऑसम, कमाल धमाल तरीके से अपने स्मार्टफोन को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि Tricks ही आपको कुछ इस तरह से बताने वाला हूं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। सबसे पहले फीचर की बात करने के लिए आप इस फोन में स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो इस थ्री फिंगर को इस तरह से नीचे लेकर आएंगे, गॉट it पर क्लिक करना आपको दो बार। उसके बाद से आप जब भी थ्री फिंगर को नीचे लेकर आएंगे स्क्रीनशॉट लग जाता है। और इसके अलावा वॉल्यूम माइनस बटन और पावर बटन, इन दोनों बटन के ऊपर एक साथ इस तरह से प्रेस करेंगे तो भी स्क्रीनशॉट लग जाता है। दोस्तों अगर आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेना है इस फोन में, एग्जांपल ऊपर से लेकर नीचे तक आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेना है, तो सबसे पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे, थ्री फिंगर को नीचे लेकर आकर स्क्रीनशॉट लेंगे। उसके बाद लॉन्ग स्क्रीनशॉट के ऊपर क्लिक करेंगे। आपको कहाँ तक चाहिए है लॉन्ग स्क्रीनशॉट, इस तरह से आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ तक चाहिए तो उसके बाद आपको सेव बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों अगर आप दो दो एप्लीकेशन को एक ही फोन में, एक ही वक्त में, एक ही स्क्रीन में यूज करना चाहते हैं तो एक एप्लीकेशन ओपन करके थ्री फिंगर को ऊपर लेकर जाना है, तो नीचे एक और स्क्रीन निकल कर आएगा। आप यहाँ पर दो एप्लीकेशन कुछ इस तरह से इस फोन में यूज कर सकते हैं और ऊपर वाला ऐप छोटा नीचे वाला बड़ा ये भी कर सकते हैं, नीचे वाला छोटा ऊपर वाला बड़ा ये भी कर सकते हैं, और ऊपर वाला ऐप नीचे, नीचे वाला ऊपर। अब मान लो आप दो एप्लीकेशन के बीच में काम कर रहे हैं, एक एप्लीकेशन ये दूसरा एप्लीकेशन ये है, तो आपको उस पहले वाले एप्लीकेशन में जाने के लिए इस मेनू बटन पर डबल क्लिक करना होगा। फास्ट डबल क्लिक करना आपको, इन दो एप्लीकेशन के बीच में आप ट्रांसफ़र हो सकते हैं। और आप यहाँ पर मेनू बटन पर क्लिक करके आते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे एप्लीकेशन तो हैं, आप ऐसे रखेंगे इसका स्टाइल तो यहाँ पर एक ही एप्लीकेशन आपको दिखेगा मेनू बटन में। आप इस पर क्लिक करके इस स्टाइल में लाएंगे तो चार एप्लीकेशन दिखेंगे आपको एक ही पेज में। अगले फीचर की बात करने के लिए आपके यहाँ पर आना है setting में। आने के बाद आपके यहाँ पर दिखता है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर है आई प्रोटेक्शन, आप इसको ऑन करेंगे और इसके ऊपर आप क्लिक करके इसकी कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं। आप ब्राउजिंग कर रहे हैं या आप कुछ भी पढ़ रहे हैं, स्टडी वगैरह कर रहे हैं तो इसको ऑन कर सकते हैं ताकि आपकी आंख सेफ रहे, आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़े। इसके बाद इसी setting में यहाँ पर डार्क थीम, इसको ऑन करेंगे तो ये भी इसी के रिगार्डिंग एक और फीचर आता है, पूरा फोन ब्लैक ब्लैक सा हो जाता है तो आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ेगा स्क्रीन का, और बैटरी भी कम कंज्यूम होती है। आप इसको एनी टाइम ज़रूर ऑन करके यूज़ करना। मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ करता हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए। उसके बाद नीचे आने के बाद आपके यहाँ दिखता है फॉन्ट साइज, यहाँ से आप अपने फॉन्ट्स को बड़े कर सकते हैं। अगर आपकी आंख कमज़ोर है, आपको ठीक से नहीं दिखता तो यहाँ पर आप बड़े कर लीजिए। उसके बाद बैक आने के बाद आपको दिखता होगा यहाँ पर डिस्प्ले साइज, यहाँ से आप डिस्प्ले साइज को भी बड़ा कर सकते हैं, मतलब ये जो आपका स्क्रीन है ना इसको भी आप बड़े कर सकते हैं। ये देख लीजिए, यहाँ पर बड़ा करना चाहे कर लेना। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस setting में आने के बाद नीचे आने के बाद स्टेटस बार आपको इस setting में आना है। नोटिफिकेशन मेथड आपको इस setting में आना है। आप यहाँ पर नन करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो उस ऐप का आइकन वगैरह आपको कुछ भी नहीं बताएगा ऊपर स्टेटस बार में। आप यहाँ पर करेंगे नंबर्स तो आपको कितने ऐप से नोटिफिकेशन आए हैं यहाँ पर क्वांटिटी बताएगा आपको ऊपर। और यहाँ पर आप करेंगे दोस्तों आइकन्स तो आपको जो जो ऐप से नोटिफिकेशन आए हैं उनके आइकन्स यहाँ पर आपको ऊपर बताएंगे। उसके बाद यहाँ पर display real time network speed को ऑन करेंगे तो आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं तो आपकी इंटरनेट की स्पीड कितना है यहाँ पर आपको ऊपर बताएगा। उसके बाद यहाँ से बैटरी परसेंटेज को ऑन कर सकते हैं बैटरी परसेंटेज को देखने के लिए। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको यहाँ पर आई मैनेजर बोलकर एक एप्लीकेशन मिलता है। इस एप्लीकेशन में आना है, टिक करके एग्री होना है। उसके बाद एक और बार टिक करके एग्री हो जाना है और यहाँ से आप ऑप्टिमाइज करना अपने स्मार्टफोन को। कभी कभी आपका स्मार्टफोन लैग होता है तो आप इस setting में आकर मतलब इस एप्लीकेशन में आकर इसको ऑप्टिमाइज करेंगे तो आपका स्मार्टफोन और भी स्पीड चलता है। अगले फीचर की बात करने के लिए setting में आना है और आना है इस तरह से नीचे। यहाँ पर डायनामिक इफेक्ट्स आपको इस setting में आना है। यहाँ पर एम्बिएंट लाइट इफेक्ट मतलब इसको आप कह सकते हैं एड लाइटिंग। यहाँ पर ऑन स्क्रीन डिस्प्ले इसको ऑन कर लेना है, कस्टम टाइम को ऑफ करना। और यहाँ पर इनकमिंग कॉल्स मतलब light effect for incoming calls, call आने के बाद में एड लाइटिंग कैसा आना चाहिए, आपने इसको सेट कर लिया तो आपको कॉल आता है तो इसी तरह एड लाइटिंग लगता है। और उसके बाद यहाँ पर आपको आना है बैक, यहाँ पर नोटिफिकेशन ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। नोटिफिकेशन ऐप्स मतलब कौन से ऐप से नोटिफिकेशन आने के बाद में एड लाइटिंग लगना चाहिए उसको आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। उन एप्लीकेशन को आपने सेलेक्ट कर लिया तो उन एप्लीकेशन से आपको नोटिफिकेशन आता है। और यहाँ पर लाइट इफेक्ट फॉर नोटिफिकेशन, आप यहाँ पर नोटिफिकेशन के लिए डिफरेंट लाइट रख सकते हैं। यहाँ पर नोटिफिकेशन के लिए मैं इसको ये लाइट सेट करता हूँ, अप्लाई कर लिया तो जो एप्लीकेशन मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है उन एप्लीकेशन से नोटिफिकेशन आता है तो एड लाइटिंग लगेगा। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है unlock and enter home screen animation, मतलब आप अनलॉक करके आते हैं होम स्क्रीन पर तो ये एप्लीकेशन नीचे से निकल कर आ रहे हैं, ऐसे एक एनिमेशन आप यहाँ पर रख सकते हैं, या तो आप इस तरह से रख सकते हैं और या आप इस तरह से रख सकते हैं। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है फिंगरप्रिंट आइकन एनिमेशन, मतलब आप फिंगरप्रिंट सेट करके रखे हैं तो लॉक स्क्रीन पर आपको एक आइकन दिखता है, वो आइकन का स्टाइल आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। उसके बाद बैक आने के बाद यहाँ पर और है फिंगरप्रिंट एनिमेशन, यहाँ पर देख लीजिए आप इस पर क्लिक करके मतलब आप फिंगरप्रिंट अनलॉक करते हैं तो एक इफेक्ट आता है एनिमेशन, वो इफेक्ट कैसा आना चाहिए उसको आप यहाँ पर रख सकते हैं। बैक आने के बाद फेस लॉक का भी एक एनिमेशन आपको यहाँ मिलता है, मतलब आप फेस लॉक सेट करके रखे हैं तो लॉक स्क्रीन पर कुछ इस तरह से आपको ताला बताएगा, आप वो ताला निकाल कर कोई भी एक आइकन रखना चाहे स्टाइल यहाँ पर उसको रख सकते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर है और चार्जिंग एनिमेशन, मतलब आप चार्जिंग लगाते हैं तो लॉक स्क्रीन पर एक एनिमेशन दिखता है इस तरह से एक इफेक्ट, उसका भी आप यहाँ पर इफेक्ट चेंज कर सकते हैं, इसका स्टाइल चेंज कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर यूएसबी लगाने के बाद में कैसा आना चाहिए एनिमेशन वो रख सकते हैं। और यहाँ स्क्रीन ऑन ऑफ का एक एनिमेशन भी आप यहाँ पर रख सकते हैं सिंपल। अगले फीचर की बात करने के लिए आना है आपको setting में और आपके यहाँ पर आना है भी साउंड setting में।
और यहाँ पर वाइब्रेट फॉर कॉल्स, यहाँ पर आप करेंगे ऑलवेज वाइब्रेट तो आपको कॉल आता है तो आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट होगा। बैक आने के बाद और आपके यहाँ पर आना है नीचे, यहाँ पर और नीचे आना है। ये जो सारे साउंड्स है ना सबको ऑफ करना है। सबको ऑफ करेंगे तो आपके फ़ोन की बैटरी बैकअप ज़्यादा देगी। कैसे आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो आप इन सारे सेटिंग्स को ऑन करेंगे तो टच करने के बाद, लॉक करने के बाद, अनलॉक करने के बाद और डायल पैड में नंबर्स डायल करते वक्त बार बार स्पीकर से साउंड आता है, वहाँ से एक्स्ट्रा बैटरी कंज्यूम होती है। आप इन सारे सेटिंग्स को ऑफ करेंगे तो बार बार स्पीकर ऑन नहीं होगा और वहां से एक्स्ट्रा बैटरी कंज्यूम नहीं होगी। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको इस नोटिफिकेशन पैनल में आना है। इस वाईफाई और हॉटस्पॉट दोनों एक साथ यूज़ कर सकते हैं इस फोन में, ताकि अपने वाईफाई का इंटरनेट हॉटस्पॉट के जरिए किसी और को शेयर कर सके बिना उस फोन में अपने वाईफाई का पासवर्ड डाले। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखता है एस कैप्चर, आपको इस setting में आना है। यहाँ से भी आप लॉन्ग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहे तो आप इस पर क्लिक करके सारे सेटिंग्स वगैरह करके यहाँ पर आप करेंगे सारे सेटिंग्स करके स्टार्ट स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर क्लिक करेंगे तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग होना शुरू हो जाएगा। इस पर क्लिक करके स्टॉप कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको इसी नोटिफिकेशन पैनल में आना है और इसी एस कैप्चर में आपको आना है। आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है रिकॉर्ड एनिमेशन, मतलब यहाँ पर आपको जो बॉक्स दिख रहा है इतना ही स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसको आप और छोटा करना चाहे कर सकते हैं और बड़ा करना चाहे बड़ा कर सकते हैं, कोई भी कोने में लगा सकते हैं। स्टार्ट आप करेंगे तो फोन को यूज़ कर रहे हैं, लेकिन जितना बॉक्स दिख रहा है इतना ही स्क्रीन रिकॉर्डिंग होगा, बाकी का नहीं होगा। इस पर क्लिक करके वापस इसको स्टॉप भी कर सकते हैं। और इसके अलावा आपको इसी नोटिफिकेशन पैनल में आने के बाद एस कैप्चर में आने के बाद यहाँ पर आपको मिलता है फनी स्क्रीनशॉट। यहाँ पर आप बहुत अलग अलग तरीके से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पर इस पर आप क्लिक करके यहाँ पर ये फनी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये तो फनी नहीं है। और इसके अलावा इसमें भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सेव बटन पर क्लिक करेंगे तो इसमें सेव हो जाता है स्क्रीनशॉट। फनी तो यह है, ये देख लीजिए, इसमें भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये क्या है, क्या दिख रहा है आपको? आप सेव बटन पर क्लिक करेंगे तो ये स्क्रीनशॉट इस तरह से लग जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको इसी नोटिफिकेशन पैनल में आने के बाद यहाँ पर दिखता है इस तरह से स्लाइड करने के बाद में डू नॉट डिस्टर्ब. आप इसको ऑन करेंगे तो आपको कॉल मैसेज कुछ भी आता है तो आपको पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट भी नहीं होगा और रिंगटोन भी नहीं बजेगी। आप मीटिंग में रहते हैं तो इस डू नॉट डिस्टर्ब को यूज कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं setting में और आते हैं इस तरह से नीचे। यहाँ पर आपको दिखता है ऐप्स, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर आपको सारे एप्लीकेशंस दिखेंगे, कौन से ऐप से नोटिफिकेशन आने के बाद में यहाँ पर नहीं आना चाहिए उसका नोटिफिकेशन इस तरह से हम ब्लॉक कर सकते हैं। एग्जांपल क्रोम को लेता हूँ, यहाँ पर नोटिफिकेशन पर क्लिक करके इसको ऑफ करूंगा तो हमको क्रोम से कोई भी हमको नोटिफिकेशन ही यहाँ पर नहीं आएंगे। बैक आते हैं और बैक आते हैं। आपके यहाँ पर ऐप setting में आने के बाद दिखता होगा स्क्रीन टाइम, आज सुबह से लेकर अभी तक आपने कितने मिनट्स और कितने घंटे फोन को यूज़ किया ये देख सकते हैं। और नीचे आकर कौन सा एप्लीकेशन कितने मिनट्स और कितने घंटे यूज़ किया ये भी देख सकते हैं। setting में आने के बाद दिखता होगा ऐप्स, आपको ऐप setting में आने के बाद यहाँ पर ऐप क्लोन, मतलब यहाँ से आपको जो एप्लीकेशन दिखेंगे उनको आप डुअल करके यूज कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं setting में और आते हैं इस तरह से नीचे नोटिफिकेशंस में आना है भी। और उसके बाद यहाँ पर है नोटिफिकेशन हिस्ट्री, इस setting में आकर इसको ऑन करेंगे तो आपको जो जो ऐप से नोटिफिकेशन आते हैं आपने क्लियर किया तो यहाँ पर वो सेव हो जाएंगे। बाद में आप आकर देख सकते हैं किस किस ऐप से हमको नोटिफिकेशन आए थे, हमने क्या क्या क्लियर किया है, देख सकते हैं।
एक स्टेप बैक आने के बाद आपके यहाँ पर नीचे आने के बाद दिखता होगा नोटिफिकेशंस ऑन लॉक स्क्रीन, आप डोंट शो एनी नोटिफिकेशंस करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके रखें फोन को, कोई भी ऐप से नोटिफिकेशन आता है तो लॉक स्क्रीन पर आपको कुछ भी नहीं बताएगा, पूरा नीट क्लीन बताएगा। और उसके बाद आप यहाँ पर कर सकते हैं मतलब कौन से ऐप से नोटिफिकेशन आता है उतना ही बताएगा, लेकिन मैसेज नहीं बताएगा। आप यहाँ पर करेंगे और उसके अलावा शो करेंगे तो आपको जो जो ऐप से नोटिफिकेशन आता है पूरा मैसेज भी बताएगा और किस ऐप से नोटिफिकेशन आया है वो ऐप भी बताएगा। उसके बाद इसी setting में यहाँ पर है वेक स्क्रीन फॉर नोटिफिकेशन, आप इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके रखें फोन को तो आपको कोई भी ऐप से नोटिफिकेशन आता है तो इस तरह से स्क्रीन ऑन होगा। उसके बाद यहाँ पर उसी के ठीक नीचे आने के बाद यहाँ पर है होम स्क्रीन ऐप आइकन बैज, आप यहाँ पर डू नॉट डिस्प्ले करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो उस ऐप के ऊपर आपको कुछ भी नहीं बताएगा। आप यहाँ पर करेंगे नंबर तो आपको उस ऐप से कितने नोटिफिकेशंस आए हैं क्वांटिटी बताएगा। और यहाँ पर आप करेंगे दोस्तों एक डॉट तो उसके ऊपर एक डॉट बताएगा। अगर मैं कहूँ तो आपको नंबर ही कर लेना है, क्वांटिटी बताएगा। तो ऐसे यहाँ पर यह रहा दोस्तों Taj Mobiles. Taj Mobiles बोलकर बीजापुर कर्नाटका में बहुत बड़ा शॉप है। यहाँ पर ये जो सामने खड़े दिख रहे हैं ये इस शॉप के ओनर हैं। यहाँ पर 10-12 सालों से ये मोबाइल का बिजनेस कर रहे हैं। इनका पूरा नाम है ताजुद्दीन अत्तर, लेकिन लोग इनको ताज भाई के नाम से जानते हैं। बहुत बड़ा शॉप तो है, लेकिन यहाँ पर सारे ब्रांड्स के स्मार्टफोन आपको अवेलेबल मिलेंगे, जैसे Realme, Redmi, Oppo, Vivo, Samsung, OnePlus, Apple, इसके अलावा और भी। साथ में सर्विस भी अवेलेबल यहाँ पर है, ईएमआई के भी ऑप्शंस यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो आप यहाँ पर एड्रेस वगैरह देख सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर देख सकते हैं, यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट करके आप यहाँ पर स्मार्टफोन को परचेस भी कर सकते हैं। आप मेरा नाम बताएंगे तो डिस्काउंट भी आपको एक्स्ट्रा मिलेगा, आप यूट्यूब से आए हैं तो। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको यहाँ पर setting में आने के बाद और आना है इस तरह से नीचे, यहाँ पर है सिक्योरिटी, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर दोस्तों नीचे आने के बाद में आपको इस setting में आना है, प्राइवेट setting में। यहाँ पर टेन पिन पासवर्ड जो रखना चाहिए रख कर आप यहाँ पर ऐप लॉक रख सकते हैं। मैं यहाँ पर पैटर्न सेट कर रहा हूँ, यहाँ पर कुछ भी डाल देंगे चलेगा। उसके बाद यहाँ पर आप इस पर क्लिक करके एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हैं। एग्जाम्पल मैं यहाँ पर फेसबुक को लॉक कर लेता हूँ। तो अब यहाँ पर मैं फेसबुक ओपन करूँगा तो ये लॉक पूछता है कुछ इस तरह से। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको setting में आकर इसी सिक्योरिटी setting में आकर और सेम setting में आना है। आने के बाद अभी एप्लीकेशन को आप हाइड कर सकते हैं। हाइड ऐप पर क्लिक करके यहाँ पर मैं फेसबुक को ही हाइड कर लेता हूँ। तो चलिए यहाँ पर मैं फेसबुक को सेलेक्ट कर लिया हूँ। तो अभी फेसबुक यहाँ पर अभी हाइड हो चुका है, नहीं मिलेगा। आपको वापस से लाना है फेसबुक को, तो सेम setting में जाकर उसको अनमार्क करना है, वो निकल कर आएगा। अगले फीचर की बात करने के लिए setting में आएंगे, आपके यहाँ पर आना है भी रैम एंड स्टोरेज स्पेस, आपको इस setting में आना है। आने के बाद आप रैम पर क्लिक करके ये जो ऑफ है तो इसको ऑन करके आप चार जी बी रैम को और भी बढ़ा सकते हैं इस फोन में।
बैक आना है आपको setting में आने के बाद आपको आना है इस तरह से नीचे शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी setting में आना है और यहाँ पर है स्मार्ट मोशन, आपको इस setting में आना है। स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ आपको इस setting में आना है। रेस टू वेक को ऑन करेंगे तो आप मान लो आप लॉक करके कहीं भी फोन को रखें तो जैसे फोन को उठाकर हाथ में लेते हैं तो ऑटोमेटिक स्क्रीन ऑन हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर डबल टैप टू लाइट इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके रखें फोन को, डबल टैप करेंगे स्क्रीन पर, स्क्रीन ऑन हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर है double tap to turn off, इसको ऑन करेंगे, अब मान लो आपको लॉक करके रखना है फोन को, डबल टैप करना है, ऑफ हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं setting में और आपके यहाँ पर आना है इसी शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी setting में और स्मार्ट मोशन setting में आना है और स्मार्ट वेक setting में आना है और यहाँ पर है स्वाइप अप टू अनलॉक है और swipe down to take a photo है, इसको ऑन करेंगे, अब स्वाइप अप करेंगे तो अनलॉक हो जाएगा और स्वाइप डाउन करेंगे तो कैमरा ऐप ओपन हो जाता है लॉक स्क्रीन से ही डायरेक्ट। अगले फीचर की बात करने के लिए आना है setting में और इसी शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी setting में आना है और स्मार्ट मोशन setting में आना है। Shake to turn on the flash, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप दो बार इस तरह शेक करेंगे फोन को तो फ्लैश ऑन हो जाती है। एक स्टेप बैक आने के बाद आपके यहाँ पर दिखता है क्विक एक्शन, ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना है सबसे पहले। अब मान लो आप लॉक करके रखें फोन को, वॉल्यूम माइनस बटन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो फ्लैश ऑन हो रही है और वापस लॉन्ग प्रेस करेंगे तो ऑफ भी होती है। हम इसमें दूसरा फीचर भी लेकर आ सकते हैं। यहाँ पर ओपन ऐप पर क्लिक करके कोई भी एप्लीकेशन भी हम यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। एग्जाम्पल यहाँ पर मैं कर सकता हूँ इसको, यूट्यूब को मैं कर लेता हूँ। अभी लॉक करके रखें हम फोन को, वॉल्यूम माइनस बटन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो ये यूट्यूब ओपन हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए setting में आने के बाद इसी शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी setting में आने के बाद यहाँ पर और इजी टच इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पर एक बेल निकल कर आता है कुछ इस तरह से। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कैलकुलेटर है और स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, फ्लैश को ऑन ऑफ कर सकते हैं। और इसके अलावा इसके ऊपर हम डबल टैप करेंगे तो यहाँ पर डबल टैप तो ऑफ है। डबल टैप के लिए हम क्या करना चाहें, यहाँ पर लॉक, मैं लॉक करना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं अभी इसके ऊपर डबल टैप करूँगा तो लॉक हो जाएगा। इसके बाद इसके अलावा और फीचर है इसमें, लॉन्ग प्रेस करूँगा तो होम बटन हो जाएगा। ये ये इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। अभी ये ग्रे कलर दिख रहा है, इसका थीम भी आप चेंज कर सकते हैं। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको स्किन्स मिलते हैं बहुत सारे, जो आपको अच्छा लगे यहाँ पर आप रख लेना। मुझे तो अभी फ़िलहाल ऑरेंज अच्छा लगता है, मैं ऑरेंज को अप्लाई कर लेता हूँ। तो ये देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये आ जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए setting में आएंगे और आपको इसे शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी setting में आना है और नीचे आना है face beauty for video call. आप यहाँ पर इसको ऑन करेंगे तो आप वीडियो कॉल करते हैं तो आपका फेस खूबसूरत दिखेगा, ब्यूटी दिखेगा। बैक आते हैं, आपके यहाँ पर दिखता है फ्लैश नोटिफिकेशन। आप इनकमिंग कॉल्स को ऑन करेंगे, आपको कॉल आता है तो जो पीछे फ्लैश है वो लगेगा। बैक आते हैं और यहाँ पर है वन हंड्रेड, यहाँ से यह ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना है और इस तरह से आप करेंगे तो छोटा स्क्रीन हो जाएगा। इस तरह से आप छोटा स्क्रीन करके भी यूज़ कर सकते हैं, इस पर क्लिक करके बड़ा कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए setting में आएंगे और नीचे आएंगे, आपको इसे शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी setting में आना है और नीचे आना है। यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी इस setting में आना है और यहाँ पर है एक्स्ट्रा डिम। आप ब्राइटनेस को पूरा डाउन कर लिया और भी आपको डाउन करना है ब्राइटनेस को तो एक्स्ट्रा डिम पर क्लिक करेंगे तो और भी डाउन होगा ब्राइटनेस एक्स्ट्रा। अगले फीचर की बात करने के लिए इस फोन पर क्लिक करेंगे, थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, setting में आएंगे, यहाँ पर कॉलर आईडी एंड स्पैम इस setting में आएंगे और इन दोनों सेटिंग्स को ऑन करेंगे, आपको जो भी कॉल आते हैं वो वेरीफाई होकर आएंगे, स्पैम कॉल आते हैं तो आपको पता चलेगा। बैक आने के बाद ब्लॉकेड नंबर्स आपको इस setting में आकर अननोन को ऑन करना है, तो जो नंबर आपके फोन में सेव नहीं है उस नंबर से आपको कॉल ही नहीं आएगा। नहीं तो इसको ऑफ करके आप यहाँ पर ऐड ए नंबर पर क्लिक करके जो भी नंबर है यहाँ पर डायल करके ब्लॉक पर क्लिक करेंगे वह नंबर ब्लैक लिस्ट में पड़ जाता है, वापस इस तरह से ब्लैक लिस्ट से निकाल भी सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से इस तरह से पिंच करेंगे, यहाँ पर दिखता होगा आपको वॉलपेपर्स, आपको यहाँ पर बहुत सारे वॉलपेपर्स मिलते हैं, जो वॉलपेपर आपको अच्छा लगे रख लेना। और एकदम लास्ट में आप यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो आ सकते हैं दो बार टिक करके एग्री करके इस setting में। इसी तरह के और भी वॉलपेपर्स आपको डाउनलोड करना है तो डाउनलोड मोर पर क्लिक करके इसी तरह के वॉलपेपर्स डाउनलोड कर सकते हैं। और आप यहाँ पर लोकल इमेजेस पर क्लिक करेंगे तो आ सकते हैं गैलरी में, अपने गैलरी का फोटो सेलेक्ट करके रख सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से इस तरह से पिंच करेंगे, आप यहाँ पर यूआई कलर भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर फिलहाल भी ये यूआई कलर ये कुछ इस तरह से दिख रहा है ना, और इसका आप कलर चेंज कर सकते हैं यहाँ से। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से वापस से पिंच करेंगे, होम setting में आएंगे। आने के बाद आपके यहाँ पर दिखता है होम स्क्रीन स्टाइल, आप यहाँ पर करेंगे स्टैंडर्ड, तो सारे एप्लीकेशंस आपको होम स्क्रीन पर ही मिलेंगे। आप ड्राइवर करेंगे तो इस तरह से स्वाइप अप करने के बाद एप्लीकेशंस आते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से इस तरह से पिंच करके होम setting में आएंगे, यहाँ पर rounded corners and size of icons इस setting में आना है। यहाँ से आप अपने एप्लीकेशंस के स्टाइल को चेंज कर सकते हैं और आप इसको छोटा बड़ा करके भी रख सकते हैं। साइड में गूगल डिस्कवर है ना, ये हाइड करना है तो दो उंगलियों से पिंच करके setting में आकर गूगल डिस्कवर को ऑफ करना है, चला जाता है। अभी देख लीजिए नहीं आ रहा है। अगले फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर जो नॉच में लाइटिंग है ना, ये कैसे सेट करें आपको मैं बताऊंगा। आपको ओपन करना है क्रोम को, ओपन करके यहाँ पर सर्च करना है आपको रिंग रिंग एपीके, यहाँ पर ये रहा रिंग और ये रहा रिंग और एपीके सर्च करके बस आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। फिलहाल इसमें इंटरनेट नहीं है, मैंने दूसरे फ़ोन से इसको शेयर कर लिया है इस एप्लीकेशन को। ये देख लीजिए, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे तो ओपन करना है, ओपन करके सारे परमिशंस देना है, एकदम इजी है। परमिशंस देंगे तो सबसे पहले कुछ इस तरह से आप इस स्टेप पर आएंगे। ये ऑफ रहता है, सबसे पहले इसको ऑन करना है और उसके बाद ये कंट्रोलर है, इस कंट्रोलर से आपको अपने कैमरा के पास लेकर जाना है इस रिंग को, वो हो गया। उसके बाद आप इस पर क्लिक करके पहले से कुछ इस तरह से बाय डिफॉल्ट इस तरह से होता है, ये सेगमेंट कलर कुछ इस तरह से होता है। अब ये एग्जांपल आपको ये येलो कलर सेट करना है तो येलो कलर का कोड जो है ना ये कॉपी करना है, लॉन्ग प्रेस करके इसको कोड को कॉपी करना है, मैं कॉपी कर लेता हूँ। उसके बाद आपको इस पर क्लिक करके वही कोड को यहाँ पर पेस्ट कर देना है, पेस्ट कर दिया। उसके बाद आपको इस पर क्लिक करके सिंगल कलर को सेट करना है, इसके ऊपर क्लिक करके प्रीसेट पर क्लिक करके येलो कलर सेट कर लेना है। इस तरह से सेट हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से पिंच करके होम setting में आएंगे, नीचे आएंगे swipe downloads on home screen, इस setting में आकर आपको नोटिफिकेशन सेंटर कर लेना है। आपको भी नोटिफिकेशन पैनल निकालना तो ऊपर से खींचने की जरूरत नहीं, नीचे से बस इतना करेंगे निकल कर आ जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए आएंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको एप्लीकेशन ड्राइवर ओपन करने के बाद दिखता है यहाँ पर हॉट ऐप्स हॉट गेम्स, ये एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं होते, डिलीट नहीं होते। इसको निकालने के लिए क्या करना है, दो उंगलियों से पिंच करना है, होम setting में आना है, नीचे आना है, यहाँ पर है hot apps and hot games, इस setting को ऑफ करना है तो दोनों एप्लीकेशंस निकल जाएंगे। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको setting में आना है और एकदम नीचे आना है, यहाँ पर है सिस्टम, आपको इस setting में आना है, यहाँ पर सिस्टम नेविगेशन, ये इसका सिस्टम आप चेंज करना चाहते हैं, मतलब ये बैक बटन इधर, मेनू बटन इधर लेकर आना चाहते हैं तो नीचे आना है, इस पर आप क्लिक करके यहाँ पर इसका सिस्टम चेंज कर सकते हैं, बटन इधर लेकर आ सकते हैं इसको। और ये बटन पूरा हाइड ही करना है तो आपको सिस्टम नेविगेशन में आकर जेस्टर नेविगेशन पर क्लिक कर देना, बटन हाइड हो जाएंगे। आपको बैक आना तो इस साइड से आ सकते हैं और इस साइड से भी आ सकते हैं। होम बटन ये रहा, रिसेंट टास्क रिमूव करने के लिए नीचे से लॉन्ग टैप करके यहाँ पर रिसेंट टास्क को भी रिमूव कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आना है और setting में, और आपके यहाँ पर आना है अभी और नीचे यहाँ पर आपको दिखता होगा इस डिजिटल, आपको इस setting में आना है, शो your data पर आप क्लिक करके अपने फ़ोन को सुबह से लेकर अभी तक कितने बार अनलॉक किया है ये देख सकते हैं। बैक आने के बाद आपके यहाँ पर आना है सिस्टम setting में और यहाँ पर है डेट एंड टाइम, अगर ये ट्वेंटी फोर आवर फॉर्मेट होता ना, इसको ऑफ करना है तो जो आपको समझ में आता है टाइमिंग, वो टाइमिंग आपको बताना शुरू हो जाएगा। अगले फीचर की बात करने के लिए आपके यहाँ पर आना है नोटिफिकेशन पैनल में और यहाँ पर पेंसिल पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे और भी मोड्स मिलते हैं, इसको हम फोकस मोड को भी ले लेता हूँ ऊपर और बेड टाइम मोड को भी हम ले लेता हूँ ऊपर। अब बेड टाइम मोड को ऑन करेंगे तो सोते वक्त इसको ऑन करना आपकी आराम से नींद होगी, क्योंकि आपको कॉल मैसेज कुछ भी आता है आपको पता ही नहीं चलेगा। इसके बाद उसके बाद जो मैं यहाँ पर है हमने लिया है फोकस मोड को, इसको ओपन करना है, शो ऑल ऐप्स पर हम क्लिक करेंगे तो सारे एप्लीकेशंस आपके यहाँ पर निकल कर आएंगे। कौन से एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन आप थोड़ी देर के लिए ब्लॉक करना चाहिए कर सकते हैं। एग्जांपल जीमेल को लेता हूँ, जीमेल को मैंने सेलेक्ट कर लिया, टर्न ऑन now करूंगा तो हमको जीमेल से कोई भी नोटिफिकेशन ही नहीं आएंगे यहाँ पर। और मैं जीमेल ओपन करूंगा तो ओपन भी नहीं होगा, ये देख सकते हैं। अभी यहाँ पर मैं अभी फोकस मोड को ऑफ करता हूँ, ऑफ करने के बाद हमको नोटिफिकेशन भी आएंगे यहाँ पर, अभी यहाँ पर आएंगे नोटिफिकेशन और जीमेल ओपन करूंगा तो ओपन भी होगा। इस तरह से आप कोई भी एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन थोड़ी देर के लिए ब्लॉक करना चाहे कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए setting में आना है, यहाँ पर आपको ऊपर दिखता होगा ब्लूटूथ एंड डिवाइस। आप ओटीजी यूज करते हैं तो इस setting को ऑन करना पड़ेगा, तभी ही ओटीजी कनेक्ट हो जाएगी। आप ओटीजी निकालेंगे तो पाँच मिनट्स के बाद में ऑटोमेटिक सेटिंग्स ऑफ हो जाएंगी। आप जब भी ओटीजी यूज करना चाहते हैं तो इस setting को ऑन करना पड़ेगा। अगले फीचर की बात करने के लिए setting में आएंगे, आने के बाद आपके यहाँ पर आना है भी लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर, आपको इस setting में आना है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना है। इसके ऊपर आप क्लिक करके ऑफ स्क्रीन स्टाइल, मतलब ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में जो टाइमिंग बताता है ना वो स्टाइल कैसा आना चाहिए, वो स्टाइल आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। अप्लाई कर लिया तो जैसे लॉक करते हैं फोन को तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में कुछ इस तरह से ये शो हो जाता है। तो इसे ये रहा दोस्तों इसी Vivo T1 4G smartphone के आपको मैंने top sixty plus tips and tricks hidden features बता दिया। आपको कौन सा फीचर अच्छा लगा नीचे कमेंट्स में बता देना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में, और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना आने वाले स्मार्टफोन के इसी तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए।